अगर आपने भी meesho app पे किसी प्रोडक्ट को ऑर्डर किया है और आप उसे कैंसिल करना चाहते हैं किसी भी रीज़न से, मान लीजिए आपको पसंद नहीं है या फिर आपके पास पैसे नहीं है उस प्रोडक्ट को ख़रीदने के लिए, सो आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि आप meesho app पे किसी प्रोडक्ट को ऑर्डर करने के बाद उसे कैंसिल कैसे कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हम आ चुके हैं अपने meesho app में। चलिए हम ऑर्डर्स पे क्लिक कर देते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने प्रोडक्ट को ऑर्डर किया था जो कि हमें पसंद नहीं है, इसलिए हम इसे यहाँ पे कैंसिल करके आपको दिखाने वाले हैं। आप यहाँ पे ऑर्डर की डिटेल्स देख सकते हैं, नीचे आप प्रोडक्ट की डिटेल्स देख सकते हैं। हमारा प्रोडक्ट ऑर्डर प्लेस्ड हो चुका था और शिफ्ट होता उसके बाद फिर यहाँ पे डिलीवर्ड हो जाता। दस तारीख को हमने इसे ऑर्डर किया था, ये तेरह जनवरी 2022 को शिफ्ट हो जाता, उसके बाद पाँच फरवरी 2022 को हमारे पास डिलीवर्ड हो जाता। लेकिन ये प्रोडक्ट हमें पसंद नहीं है, इसलिए हम इसे कैंसिल करना चाहते हैं और किसी दूसरे प्रोडक्ट को परचेज करना चाहते हैं, इसलिए हम cancel order पे क्लिक करेंगे इसे कैंसिल करने के लिए। उसके बाद आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको नीचे cancel प्रोडक्ट पे क्लिक करना होगा। इससे पहले आपको यहाँ पे रीज़न बताना होगा कि आप इसे क्यों कैंसिल करना चाहते हैं। इसके लिए सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन ओपन हो जाएंगे कैंसिलेशन के। यहाँ पे लिखा हुआ it was test order, हमने इसे टेस्ट के लिए सिर्फ ऑर्डर किया था। दूसरा ऑप्शन यहाँ पे लिखा हुआ placed duplicate order by mistake, यानी हमसे मिस्टेक से यहाँ पे डुप्लीकेट ऑर्डर हो चुका है। नीचे भी आपको बहुत सारे रीज़न मिल जाते हैं, इनमें से जो भी आपका रीज़न है सिंपली आपको उस पर क्लिक करना होगा। अगर आपका इनमें से कोई भी रीज़न नहीं है तो आप अदर पे क्लिक कर सकते हैं। तो हमारा यहाँ पे रीज़न है कि हमें ये प्रोडक्ट पसंद नहीं है, इसलिए हम यहाँ पे इसे कैंसिल करना चाहते हैं। इसलिए हम कस्टमर चेंज their mind पे क्लिक करेंगे कि हमारा माइंड चेंज हो चुका है, इसलिए हम इसे खरीदना नहीं चाहते हैं। इसके अलावा आप नीचे भी यहाँ पे कैंसिल करने का रीज़न लिख सकते हैं। अगर आप इसे लिखना नहीं चाहते हैं तो आप सिंपली cancel प्रोडक्ट पे क्लिक कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा ऑर्डर यहाँ पे कैंसिल्ड हो चुका है। अगर आपने इसे कैश ऑन डिलीवरी के थ्रू ऑर्डर किया था तो यहाँ पे पैसे रिटर्न करने की कोई बात ही नहीं है। और अगर आपने इसे पैसे पे करके यहाँ पे ऑर्डर किया था, जो भी आपका पैसा रहेगा आपके बैंक अकाउंट में रिफंड कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से आप meesho app में किसी प्रोडक्ट को ऑर्डर करने के बाद उसे आसानी से कैंसिल कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद ज़रूर आए होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो नीचे comment करके आप मुझसे पूछ सकते हैं।